हे गाइज, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं पाइथन के तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स, और वो स्टेटमेंट्स हैं break, continue and pass statement. तो हम लोग इस वीडियो में ये तीनों स्टेटमेंट के बारे में इतने अच्छे से सीखेंगे कि अगर आपने वीडियो देख ली तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा, और मैं विद एग्जांपल यहाँ पे समझाऊंगा। तो होपफुली आपने पिछली सारी वीडियोस आपने देख ली थी, और अगर आपने नहीं देखी तो आप एक बार पाइथन की प्लेलिस्ट जाके एक्सेस कर लीजिए, आपको वहाँ पे क्वालिटी के साथ वीडियोस आपको मिलेंगी जिससे कि आप बहुत ही अच्छे से Python programming सीख पाओगे। और एक बार आपने अच्छे से Python programming सीख लिया, उसके बाद आप एडवांस पाइथन, फिर चाहे जेंगो फ्रेमवर्क हो, मशीन लर्निंग हो, आप उतनी ही अच्छी आप कमांड उसमें दे पाओगे। तो प्लेलिस्ट की जो लिंक होगी वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, एक बार उसको क्लिक करिए और सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जाके वहाँ पे वहाँ पे आप देखिए और समझिए। तो फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, हम लोग चलते हैं और हम लोग यहाँ पे सीखते हैं break, continue and pass statement. तो सबसे पहला स्टेटमेंट देखते हैं, break statement क्या होता है। तो break statement is a keyword in Python which is used to bring the program control out of the loop. तो break statement हमेशा लूप के साथ मोस्टली यूज होगा, और लूप के अंदर जब भी आप break statement फायर करोगे तो आपका break statement क्या करेगा, लूप को break करके आप प्रोग्राम का जो कंट्रोल होगा वो लूप के बाहर ले आएगा। लूप के बाहर का मतलब, जैसे सपोज आप एक से लेकर दस तक नंबर प्रिंट कर रहे हो और आपने इफ लगा के if I equal to five कर दिया और फाइव में break लगा दिया, तो जैसे ही five I equal to five की वैल्यू होगी, break जैसे ही एग्जीक्यूट होगा, आपका स्टेटमेंट, आपका प्रोग्राम कंट्रोलर लूप के बाहर आ जाएगा, that means loop आपका बंद हो जाएगा। तो यहाँ वही यहाँ पे लिखा हुआ है, break statement is a keyword is which is used to bring the program control out of the loop. यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ तो आपको अच्छे समझ में आएगा। सपोज मैंने यहाँ पे वन टू टेन एक नंबर प्रिंट किया है, one to ten ten numbers print किए हैं। तो सपोज मैंने क्या किया है, मैंने लिखा for I in range one comma eleven. तो ये जो रेंज है वो जनरेट करेगा एक से लेकर दस तक के सीक्वेंस। बट यहाँ पे अगर आप लूप के अंदर देखो तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है if I is double equal to five, मतलब जैसे ही आई की वैल्यू फाइव होगी तो हमारा break statement एग्जीक्यूट हो जाएगा, और हमें यही break statement सीखना था। ये कब चलेगा, जब आई की वैल्यू फाइव होगी। अगर ऐसा होता है तो हमारा लूप कहाँ आ जाएगा, लूप हमारा यहाँ लूप टर्मिनेट हो जाएगा और प्रोग्राम का कंट्रोल डायरेक्ट लूप के बाहर आ जाएगा। बट अगर ऐसा नहीं होगा तो break नहीं एग्जीक्यूट होगा, और अगर यहाँ कुछ हो चाहे ना हो, प्रिंट आई करेगा करेगा। तो जब आई की वैल्यू वन होगी तो ये कंडीशन नहीं ट्रू होगा, प्रिंट हो जाएगा। फिर टू होगी तो प्रिंट हो जाएगा, थ्री होगी तो प्रिंट हो जाएगा, फोर होगी तो प्रिंट हो जाएगा। जैसे ही फाइव होगी तो break एग्जीक्यूट हो जाएगा, और break आपको कहाँ ले आएगा, लूप के बाहर। तो इसका जो आउटपुट है वो आ जाएगा वन टू थ्री फोर, क्योंकि फाइव पे लूप आपका क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा, break हो जाएगा। इस तरीके से हम यूज करते हैं break statement. बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल था और बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल था।
break statement क्या करेगा, हमेशा हमेशा जब भी break statement आप फायर करोगे लूप के अंदर, तो जैसे ही break statement एग्जीक्यूट होगा वो किसी स्पेसिफाइड कंडीशन पे भी हो सकता है। जैसे ही आपने जैसे ही आपने फायर कर दिया break, ये कब फायर किया, जब आपके आई की वैल्यू फाइव हो जाएगी, वैसे ही जैसे ही ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा आपका जो लूप का कंट्रोल होगा वो टर्मिनेट लूप टर्मिनेट हो जाएगा और आपका प्रोग्राम कंट्रोल सिंपली लूप के बाहर आ जाएगा और अब आप नीचे जो स्टेटमेंट लिखोगे वो एग्जीक्यूट होगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया break statement क्या होता है। आप देखते हैं continue statement क्या होता है। तो सबसे पहले continue statement थोड़ा सा सिमिलर है break statement से, बट जस्ट अपोजिट है। देखते हैं क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। Continue statement skip the remaining lines of the code inside the loop and brings the program control to the beginning of the loop. तो break क्या करता था, प्रोग्राम कंट्रोल एकदम लूप के बाहर ले आता था, जबकि continue statement क्या करेगा, जैसे ही continue फायर करोगे लूप के अंदर आपका कंट्रोल सीधे ऊपर चला जाएगा लूप के पास, नेक्स्ट इटरेशन से लूप continue हो जाएगा और बाकी के नीचे का सारे स्टेटमेंट बंद हो जाएंगे, मतलब स्किप हो जाएंगे। तो यहाँ पे यही चीज लिखा हुआ है, continue statement skips the remaining lines of the code. तो सपोज continue statement फायर हो गया तो नीचे की जितनी लाइनें हैं वो छूट जाएंगी, स्किप हो जाएंगी और डायरेक्ट आपका कंट्रोल जाएगा लूप के पास वापस। ठीक है, तो यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, सपोज मैं क्या कर रहा हूँ, मैं one to five one to five कुछ स्टेटमेंट को रिपीट कर रहा हूँ। सपोज मैं स्टेटमेंट को रिपीट कर रहा हूँ, जैसे प्रिंट, मैंने वैल्यू ऑफ I print कर दिया, फिर मैंने सेकंड लाइन प्रिंट कर दिया, थर्ड लाइन प्रिंट कर दिया और एक यहाँ पे देखिए डिवाइडर प्रिंट कर रहा हूँ। लेकिन यहाँ मैं कंडीशन लगा के रखा हूँ if I equal to four तो मुझे continue करना है, जब आई की वैल्यू चार होगी तभी continue करना है, बाकी केस में नॉर्मली प्रिंट करना है। तो ये पूरी लाइन, ये चीज़ें रिपीट होंगी, जो ये है ये पहली बार रिपीट होगी, फिर इतनी चीज़ें, इतने स्टेटमेंट्स दूसरी बार, फिर इतने स्टेटमेंट तीसरी बार, चौथी बार। लेकिन जब फोर की वैल्यू ध्यान से देखिएगा, जैसे ही फोर फायर होगा यहाँ पे आई की वैल्यू फोर होगी तो continue हो जाएगा। continue का मतलब सिंपली यहीं से जैसे continue फायर होगा ये सिंपली वापस चला जाएगा। तो फोर के लिए जैसे continue फायर होगा आपका प्रोग्राम कंट्रोल क्या करेगा, rest of the line skip कर देगा। That means एक दो तीन लाइन स्किप करके डायरेक्ट सीधा जाएगा ऊपर और फिर से नेक्स्ट इटरेशन से लूप स्टार्ट हो जाएगा। That means five के लिए चलेगा, तब जाके ये खत्म होगा। तो यही हम लोग यहाँ डेफिनेशन में सीख रहे थे, continue statement skips the remaining lines of the code. जैसे continue फायर हुआ तो ये स्किप कर देगा remaining of the line remaining line of the code and loop and brings the control to the beginning of the loop. तो आपका जो कंट्रोल है वो यहाँ चलाएगा नेक्स्ट इटरेशन से। तो आई चार था तो अब जो लूप जाएगा तो आई की वैल्यू फाइव होके ऊपर आएगी। तो इस प्रोग्राम का आउटपुट आ जाएगा सिंपली। पहली बार देखिए value of I, second line, third line और यहाँ पे डिवाइडर। दूसरी बार भी आई की value two, second line, third line, फिर डिवाइडर। थ्री के लिए भी जब फोर आएगा तब देखिए खेल क्या हुआ। जब फोर आएगा तो फोर के लिए ये चीज़ तो प्रिंट हुई, value of I is four.
लेकिन जैसे ही आई फोर था, ये कंडीशन ट्रू हो गई तो continue हो गया, और सेकंड थर्ड लाइन फोर के लिए नहीं प्रिंट हुई क्योंकि continue जैसे ही एग्जीक्यूट हुआ सिंपली यहाँ से हमारा कंट्रोल ऊपर चला जाएगा और आई की वैल्यू फाइव हो जाएगी, तो प्रिंट कर देगा वैल्यू ऑफ फाइव, और ये कंडीशन ट्रू नहीं होगी तो सेकंड थर्ड लाइन प्रिंट होगी। तो फोर के लिए रेस्ट ऑफ the code क्या हो जाएगा, यहाँ पे स्किप हो जाएगा। इस तरीके से हम लोग यूज करते हैं continue statement. लास्ट एक चीज और बात कर लेते हैं pass statement की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो pass statement क्या होता है। Pass statement does nothing, pass statement कुछ नहीं करता है, pass statement डज नथिंग, कुछ नहीं करता है। तो ये चीज याद रखिएगा, pass statement डज नथिंग, ठीक है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा स्पेलिंग सही कर देता हूँ। pass statement डज नथिंग, कुछ नहीं करता। तो जब भी आपको अपने प्रोग्राम में कुछ नहीं करना होगा उस केस में आप क्या करोगे, उस केस में आप पास को pass statement को यूज करोगे, उस केस में आप pass statement को यूज करोगे। ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिएगा, it can be use when the statement is required syntactically. मतलब आप प्रोग्रामिंग कर रहे हो, आप प्रोग्रामिंग कर रहे हो और आपको कुछ ना कुछ लिखना है सिंटैक्टिकली, आपको कुछ स्टेटमेंट चाहिए, but program require no action, but आपको कुछ काम नहीं करना। मतलब आपको कुछ लिखना जरूरी है बट आपके पास कुछ लिखने को है ही नहीं, मतलब कुछ एक्शन करना ही नहीं है, तो आप क्या लिख दो वहाँ पे, पास लिख दो। अभी एग्जांपल ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ पे समझाता हूँ। सपोज आपके पास एक if condition है, ट्रू है, और आपको इसके अंदर कुछ लिखना नहीं है, तो इसके अंदर करली ब्रेसेस नहीं है पाइथन में, तो आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ तो लिखना है। तो पाइथन के अकॉर्डिंग आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे लिखना ही लिखना है, अदरवाइज सिंटेक्स गलत है, और अगर सिंटेक्स गलत है तो आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होगा। लेकिन अब आपको स्किप करना है तो आप यहाँ पे पास लिख सकते हो और एल्स में अपना कोड लिख सकते हो। तो जहां पे आपको कुछ नहीं चाहिए वहां पे आप पास लिख दो। फॉर एग्जांपल आपने एक फंक्शन बना दिया डेफ माई फंक्शन, और फंक्शन के अंदर ब्लैंक चीजें रखनी है, कुछ नहीं रखना है, तो आपके पास यहाँ पे करली ब्रेसेस नहीं है। आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे पास यूज कर सकते हो। पास मतलब कुछ नहीं, बाद में आप चाहो तो लिख देना, अभी प्रोग्राम चल जाएगा without having any code inside your function. इसी तरह आप क्लास बनाने क्लास भी बना सकते हो, एम्प्टी क्लास, क्लास लिखो, स्टूडेंट क्लास का नाम लिखो और यहाँ पे पास लिख के क्लास को ब्लैंक छोड़ सकते हो। तो ये चीज़ याद रखिएगा, कभी भी pass does nothing and it can be used when the statement is required syntactically but program requires no action. मतलब सिंटेक्स की जगह पे कुछ लाइन तो चाहिए, पाइथन आपको आपके लिए कुछ लाइन मांग रहा है बट आपके पास कोई लाइन नहीं है और आपको लाइन लिखना नहीं है, तो आप वहां पे यूज कर सकते हो पास। तो सिंपली जहां पे आपको कुछ नहीं लिखना है, आप चाहते हो कि मैं फंक्शन की डेफिनेशन ऐसे ही ब्लैंक छोड़ दूं तो आप पास यूज़ कर सकते हो, और आप चाहते हो क्लास क्लास की डेफिनेशन ब्लैंक छोड़ दूं तो आप पास यूज़ कर सकते हो, क्योंकि करली ब्रेसेस तो है नहीं कि आप यहाँ पे करली ब्रेसेस लगा के छोड़ दोगे, पाइथन में करली ब्रेसेस यूज़ नहीं होता। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है और ये चीज़ समझनी है कि pass statement यूज़ करना है जब आपको कुछ नहीं चाहिए, आपको कुछ नहीं चाहिए बट वहाँ पे स्टेटमेंट लिखने ही लिखने हैं, बट आपको कुछ नहीं लिखना है वहाँ पे, तो आप ब्लैंक छोड़ सकते हो with the help of pass statement. तो होपफुली आपको तीनों स्टेटमेंट अच्छे समझ में आ गए होंगे, break statement, continue statement and pass statement. और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर शेयर करिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको अगर आपका कोई सजेशन हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि आपको वीडियोस कैसी लग रही हैं, क्या मुझे कोर्स continue करना चाहिए और कि हमें प्रोजेक्ट पे थोड़ा सा फोकस करना चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अगर अभी तक प्लेलिस्ट नहीं एक्सेस की तो आप जाके प्लेलिस्ट को एक्सेस करिए और अच्छे से प्रोग्रामिंग को सीखिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है।